नमस्कार दोस्तों आप शवी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज का यह वीडियो आप शवी के लिए बहुत ही महत्पून, बहुत ही खाश और बहुत ज़़ा परवाव चाली रहने वाली है क्योंकि दोस्तों 16 जनवरी की शुवा 9 बज़े से और 17 जनवरी की शुवा 9 बज़े तक दोस्तों यश्मे गरहों में कुछ ऐसे बदला हो रहे हैं कुछ ऐसे बड़े परिवर्तों हो रहे हैं जिनके कारण आपके जून में कुछ ऐसे बड़े गटना होंगी कुछ ऐसे बड़े परिवर्तन होंगे और कुछ ऐसी बड़े बाते होंगे जिन से दोस्तों आपका हो सूर जाएगा दोस्तों यश्में वो कौन से घटना हैं कौन से बड़े परिवर्तन हैं जिन से आपके हो सूरेंगे जानने के लिए आप मारे शाद वीडियो के अंतर तक दबने रहेगा वीडियो काफी महत्पून होगी आपको परतेक जानकोरी के बारे में विस्तार्षी बताएंगे शाती यश्मे आपको किन किन शियों को लेकर शावधान रहना होगा और कौन-कौन शेकारे आपके लिए भागिशाले होंगी इनके बेभी बारे में बताएंगे यश्मे आपका लव लाइफ, श्वास्त केरियर और धन किस्तेदी केचरेंगी दोस्तों इन सभी की महत्पून जान कर देंगी दोस्तों जो भी वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में जैम अदादी लिखेगा गुरु जी का श्विधा शिरवात प्राप्त करेगा और अगर आप चैनल पर भी नहीं हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश करके और प्रस सेलेक्टर लें ताकि और शिया दिक जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुँश के तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों यश्व में अपना कोई भी कार्य करने से पहले उसकी पुरी यजना का प्रारूप बनाना आपको कारियों में गलती होने से बचाएगा किसी पीरिवेक्ति की आपको मदद करने पड़ सकती है प्रंदू दोस्तों आपको बता दें कि यश्व करने से आपको मांस्टी को अफिरात में खुशी भी प्राप्त होगी वाईतित होगा और दोस्तों प्रंदू उसका कोई भी लाव दग नेतिजा आपके शामने यश्व में नहीं आएंगे दोस्तों यह जो आपके लिए श्व में होंगी आर्तिक इस्तिति कुछ मंदी रहेंगी इसको प्राण दोस्तों यश्व में आपको बता दें यह श्व में आप महत्पून श्व मंदी कोई भी शकार्टों के बात आपको इसमे पता भी चल सकती है जिस बात के बारे में आप काफी दिनों सिंतजार कर रहे थे दोस्तों उसी से श्व मंदी प्रगति इसमें आपको नजर भी आएगी आपको बता दे कि परिवार से दूर रहने वाला व्यक्ति घर लोटने की कोशिश कर सकता है विदेश में रहने वाले व्यक्ति दोवरा आपको कोई अच्छी खबर यसमे मिल सकती है और इसको प्रान दोस्तों यसमे आपके लिए समय होंगे आपको बता दे कि दोस्तों बहावनातों ग्रूप से अपने आपको मजूद आप महसूर करेंगे तदा घर परिवार और वैशाय में उचित समाज़स भी यह में बना रहेगा दोस्तों कुछ शमय अपने रूची पूर्ण कारियों में शमय को उतित करें यह आपके लिए बैतर होंगे आपको इसे नहीं उर्जा की और भ्योती भी होने वाली है दोस्तों आपको पताते हैं कि गुनातमक और रशनातमक शमय दिक कारे में आपका विशेस यसमे रूजहान बढ़ेगा और इसके प्राद दोस्तों यह में अपने विचारों में लश्चीला फण रखें यह आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों किसी बात पर जिद करने या फिर अड़ जाने से आपके काम खराब हो शकते हैं तो दोस्तों इस बात के यह में आपको अती ध्यान रखने की आवश्यत्ता होगी किसी मित्र के शाथ बीचार भिमश करना आपके शमस्याओं का हल निकाल सकता है दोस्तों यह में संतान की गतिदियों पर आपको नज़र रखना अती आवश्य होगा और इसके उप्राहत दोस्तों यह में आपको बता दे कि दोस्तों आपके प्रतन की यह में प्राप्ति होगी विद्यार्तियों के लिए यह में शकार्तमक फल देने वाला शमय होगा दोस्तों सरकारी नुकली के चाह रखने वालों के लिए भी काम से समझेद कोई अच्छा खबर भी अच्छा सुजना भी यश्मे मिल सकता है और इसको प्राहन दोस्तों यश्मे आपके लिए यश्मे होंगे आपको बता दे कि दोस्तों आपके कारे श्वता ही बनने शुरू हो जाएंगे आप अपने अंदर बहुत ही अर आश्मित्स्वास को इसमे महतूस करने वाले हैं इसको प्राहन दोस्तों आपको बता दें कि कार्चम्दा में यश में पूरे दिन पूरे शमय में आपको बिर्दी होने की सभावना बन रही है। आपको बता दे यश में भाउकता और आलाश्य अपने आपको दूर रखना चाहिए इनको अपने उपर हावी नहीं होना देना चाहिए तथा दोस्तों यश में अनुकुल समय का फैतरिन उप्योग आपको करना चाहिए आत्म केंदरित होने के बजाए आपको समाजिक तथा पारेवरी गतिद्यों में भी रूजहार यश में रखना चाहिए और इसको प्रांद उस्थों यश में आपके लिए सुखोंगे आपको बतादे कि दूस्तों मौज मस्ती पर जर्रत से अधिक किया पैशा खर्च आपके लिए खराब हो शकता है दोस्तों खर्चा आपके तराव यस में काम हो रहा है फिर फिर भी दुरुकम पर अपको पूरी तरस्य ध्यान श्क्राइब और इसके वज़र से आपको नुक्सान होने की आश्षंका भर रही है तो कंल से यफिसे आपको शाहोगा त्प्रकृ अपने हरी को कर ने के सपीन करने वाली है दोस्तों अपनी चीपीवे परतिबाग को पहचाने और उसका उपयोग करें विद्ध्यारतियों को परतार संबंदी कारियों में शपलता मिलने की पूरी सभावना बन रही है आपको बताते हैं कि यह आपको कई दिनों से लेकर जो भी शुर्णा नहीं मिली थी दोस करना चाहिए बाहरी व्यक्तियों का सब्सक्राइब आपके लिए यह में परिशानी का कारण बनेगा तो दोस्तों इससे सावधर रहे हैं शाते हैं आपको अपने गुश्य के बजाए शांती पुन तरीके से प्रस्तियों को सभालने की जुरत होंगी दोस्तों यह आपके शमदी कोई भी विवाद चल रहा हो तो दोस्तों उसे आपसी समाजस से मिटाना मिटाने की कोशिश करें यह आपके लिए बैतर होगे क्योंकि केस से शमदी जो भी निरले होंगे वे आपके पक्ष में इसमें होने की समानों जहें बहुत ही कम होगी और इस आपको नुक्स अपने के शमाना बन रही है पबलिक रिलेस्टन्स रखने वालों के लिए बहुत अच्छा खबर इसमें आपको मिल सकता है दोस्तों वायोशाय समदी नए श्रोत भी अश्में उत्पन हो सकते हैं आपको बता दे कि जो लोग है आपके संपर्क में रहेंगे और नोकरी में किसी परकार की तरक्वी यश्मे आपको दिलाने वाले हैं और इसको पराण धसमें आपके केरेर के लिए जर समय honगे आपके और एऊ शाय के लिए वोग आपको बदा दे कि कार चेतर में काम से समद्धित कोई नुकसान होने की भी अश्रका बन रही है दोस्तों आवे यश आपको अफिस के काम का विसेस ध्यान देना चाहिए यह आपके रिए बहतर होंगे शायधार शामन्नी बिजनस में ऐसे मुनापा होगा अपने सभीगों की न सब्सक्राइचन करें यह फायदेमान शाबित होंगी आपके वायुशाय के लिए समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि साइधार शमंदी कार्य यश्मी मुनाफे में रहेंगे तदा पार्टनर के शाथ आपसे सयोग और सलाव वायुशाय को और अधिक गतिय परदान करने वाले नई अनुमंद भी यश्मी में आपको प्रात होंगे नोगरी पेशा लोगों को कोई महत्पून अथर्टी भी यश्मी प्रात हो सकती है और इसको प्राहन दोस्तों यश्मी में अगर आपकी लव लाइफ को लगर बात करें तो दोस्तों यश्मी आपको अपने वाणे परस्टे में रखना है और कोई भी कारी को करने शपल इपने जीवन शादी का शला अवश ले यह आपके लिए यश्मी भैतर रहने वाले हैं यह आपके लिए बैतर होंगे और आप इन्हें संतिपुर तरीके से सुल्दा भी वाएंगे तो दोस्तों जो है गुस्य के बजाए यश्मी संतिपुर तरीका का इस्तुमाल करें यह आपके लिए यश्मी बैतर शावित होंगे और शाथी दोस्तों परिवार वफे नेदिकी मित्रों के साथ कुछ श्रमे वहतित करने से शम्मद में और अधिक मजबुती आएंगी तो इन पर भी आपको ध्यान देना चाहिए शाथी इनसे पारिविर वातारण और भी स्वाहद पूर्ण बना रहेगा और शाथी अपने इनसे श्रम को मजब बना कर रखने की कोशिश करें और इसके लिए आपको योगा और वियाम पर ध्यान देना चाहिए अगर आप शाथी रोकेंगे तो अंत में आपका श्वास ठीक होगा कभी कभी मनोबल में कुछ कमी भी महसु होगी परन्तु जल्दी ही आप इसी जिद्धी पे उबर जाएंगे